सुप्रभात प्यारे विद्यार्थियों, आर्मी पब्लिक स्कूल के कक्षा चौथी के बच्चों का यूट्यूब चैनल Academia Ambala में हार्दिक स्वागत है। आज हम व्याकरण में सीखेंगे पत्र लेखन, लेटर राइटिंग। बच्चों, इन चीज़ों से तो आप भली भांति परिचित होंगे। ये हैं लिफाफा और पोस्ट कार्ड। इनका प्रयोग हम पत्र लिखने में करते हैं। आजकल तो कंप्यूटर में भी टाइप करके मेल द्वारा पत्र भेजे जाते हैं। आइए जानते हैं बच्चों की रुचि पत्र लिखने में कितनी है। एक दिन एक डाकिया आया और वह मोहित को एक लिफाफा दे गया। उसने वह लिफाफा अपनी माँ को दे दिया। माँ ने उसे खोला और पढ़कर बहुत खुश हुई। वह मोहित की नानी जी का पत्र था। फिर मोहित ने अपनी माँ से कहा, माँ, मुझे भी पत्र लिखना सिखाओ। चलिए, आज हम मोहित के साथ हिंदी व्याकरण में पत्र लेखन के अंतर्गत पत्र की जानकारी समझकर समस्त प्रकार के पत्र लिखना सीखें। सबसे पहले सीखते हैं पत्र लेखन का अर्थ। जब हम अपने सुख दुख, अपनी समस्या अथवा निमंत्रण आदि को एक कागज़ पर लिखकर दूसरे के पास भेजते हैं तो इसे पत्र लेखन कहते हैं। इसका क्या महत्व है? पत्र के द्वारा हम अपना संदेश दूसरे तक आसानी से पहुंचा सकते हैं। पत्र में हम अपनी बात को विस्तार से भी समझा सकते हैं। पत्र संदेश भेजने का सस्ता, सरल एवं सर्वोत्तम साधन है। पत्र कितने प्रकार के होते हैं? पत्र दो प्रकार के होते हैं, औपचारिक या बाहरी पत्र, अनौपचारिक या घरेलू पत्र। आइए जानें औपचारिक पत्र कौन से होते हैं। जिन व्यक्तियों के साथ व्यक्तिगत संबंध नहीं होते उन्हें लिखे जाने वाले पत्र औपचारिक पत्र होते हैं। कक्षाध्यापिका, प्रधानाचार्य, संपादक, सरकारी कर्मचारी, व्यापारी आदि को लिखे जाने वाले पत्र औपचारिक होते हैं। प्रार्थना पत्र, आवेदन पत्र, कार्यालय पत्र, व्यावसायिक पत्र औपचारिक पत्र के ही प्रकार हैं।
अनौपचारिक पत्र, जिन व्यक्तियों के साथ व्यक्तिगत संबंध होते हैं, उन्हें लिखे जाने वाले पत्र अनौपचारिक पत्र होते हैं। अपने रिश्तेदार माता पिता भाई बहन मित्र आदि को लिखे जाने वाले पत्र अनौपचारिक होते हैं। बधाई पत्र, निमंत्रण पत्र, व्यक्तिगत पत्र, संतावना पत्र इसके अंतर्गत आते हैं। मोहित की माँ ने उसे बताया, पत्र लिखते समय हमें कुछ विशेष बातों का ध्यान रखना चाहिए। पत्र की भाषा सरल और स्पष्ट होनी चाहिए। पत्र ज़्यादा लंबा नहीं होना चाहिए। पत्र लिखते समय पत्र लिखने वाले की आयु, योग्यता तथा पद आदि के अनुसार संबोधन करना चाहिए। सामान्य शिष्टाचार सूचक शब्दों का प्रयोग अवश्य करना चाहिए। लिखने वाले का नाम, दिनांक तथा पता उचित स्थान पर लिखा होना चाहिए। पत्र लिखते समय भाषा का विशेष रूप से ध्यान रखना चाहिए। पद के अनुसार कुछ विशेष शब्दों का प्रयोग करना बहुत आवश्यक है। अगर पत्र अनौपचारिक है माता पिता दादा दादी मामा मामी अन्य बड़ों को लिखा जा रहा है तो संबोधन में हम पूज्य, पूजनीय, आदरणीय लिखेंगे और उनके अभिवादन के लिए सादर प्रणाम, सादर नमस्ते, चरण स्पर्श शब्दों का प्रयोग करेंगे। समापन संकेत में आपका स्नेह पात्र, आपका कृपाकांक्षी लिखेंगे। इसी प्रकार छोटे भाई, पुत्र, भतीजा, भांजा, बहन आदि छोटे संबंधी के लिए संबोधन में चिरंजीवी, प्रियवर और अभिवादन में आशीर्वाद देते हुए शुभाशीष, प्रसन्न रहो, चिरंजीव रहो। समापन में तुम्हारा हितैषी, स्नेही, शुभ चिंतक। अपने बराबर वालों के लिए हम प्रिय मित्र, अनुज और उनके अभिवादन में नमस्ते, नमस्कार लिखते हैं और अंत में लिखते हैं तुम्हारा प्रिय मित्र, तुम्हारा अभिन्न मित्र। औपचारिक पत्रों के लिए अगर मैं हम महान व्यक्तियों के लिए हैं या अधिकारियों के लिए हैं तो उन्हें संबोधन में पदनुसार श्रीमान, श्रीमती, मान्यवर, महोदय, महोदया का प्रयोग करेंगे। अभिवादन का प्रयोग नहीं होता है। समापन संकेत में आपका, आपकी भवदीय, आज्ञाकारी, निवेदक का प्रयोग करेंगे। औपचारिक पत्र का प्रारूप कैसे होता है, आइए जानें। पत्र को हमेशा लेफ़्ट साइड से ही लिखा जाता है। सबसे पहले औपचारिक पत्र में सेवा में प्रधानाचार्य, फिर विद्यालय का नाम लिखेंगे, शहर का नाम लिखेंगे, फिर जिस कारण से पत्र लिखा जा रहा है विषय लिखेंगे और फिर संबोधन में महोदय लिखेंगे और विषय वस्तु लिखेंगे। जिस कारण से पत्र लिखा जा रहा है वो पूरी विषय वस्तु को यहाँ लिखा जाएगा, उसके बाद धन्यवाद और अंत में समापन करेंगे आपका आज्ञाकारी शिष्य। और अगर गर्ल्स लिख रही हैं तो आपकी आज्ञाकारिणी शिष्या नाम लिखेंगे, कक्षा लिखेंगे, अनुक्रमांक लिखेंगे और फिर दिनांक लिखेंगे। तो ये है औपचारिक पत्र का प्रारूप। आइए देखिए मोहित ने आवश्यक कार्य के लिए अवकाश लेने हेतु प्रार्थना पत्र कैसे लिखा। सेवा में प्रधानाचार्य, आर्मी पब्लिक स्कूल, अम्बाला छावनी, विषय अवकाश के लिए प्रार्थना पत्र। महोदय, सभी ने निवेदन है कि आज मुझे घर पर एक आवश्यक कार्य है, अतः मैं विद्यालय में उपस्थित होने में असमर्थ हूँ। कृपया मुझे एक दिन का अवकाश प्रदान करें, आपकी अति कृपा होगी। धन्यवाद। आपका आज्ञाकारी शिष्य। अपना नाम लिखेंगे, कक्षा, अनुक्रमांक और फिर दिनांक। अब हम सीखते हैं अनौपचारिक पत्र का प्रारूप। इसमें भी हमें पता वगैरह सब कुछ लेफ्ट साइड में ही लिखना है। बाईं तरफ से ही पत्र का प्रारंभ होता है। पत, पते में सबसे पहले घर का नंबर, क्षेत्र और शहर। जो पत्र लिख रहा है वह अपना पता लिखेगा सबसे ऊपर, और फिर दिनांक लिखी जाएगी जिस दिन पत्र लिखा जा रहा है, और फिर जिस पत्र जिसे पत्र लिख रहे हैं उसको संबोधन लिखेंगे। अभिवादन पत्र लिखे जाने पर और फिर पत्र का प्रारंभ किया जाएगा और समापन में तुम्हारा मित्र, पत्र लिखने वाले का नाम। चलिए आप मोहित ने अनौपचारिक पत्र अपने जन्मदिन पर मित्र को निमंत्रण पत्र देते हुए लिखा। सी एक सौ बीस पटेल नगर, अम्बाला शहर। ये तो हो गया मोहित का पता। उसके बाद दिनांक चौबीस जुलाई 2021। प्रिय मित्र, और उसने अभिवादन में लिखा सप्रेम सप्रेम नमस्ते। प्रिय मित्र को अभिवादन किया, नमस्ते, आशा है सकुशल होंगे। तुम्हें याद है कि मेरा जन्मदिन तीस जुलाई को है। इस दिन शाम को सात बजे मैं केक काटूंगा और उसके बाद घर पर रात्रि भोजन का आयोजन है। तुम ठीक समय पर पहुंच जाना, भूलना मत। मैं तुम्हारी प्रतीक्षा करूंगा। अपने माता पिता को मेरी तरफ से सादर प्रणाम। तुम्हारी प्रतीक्षा में तुम्हारा प्रिय मित्र मोहित। तो इस प्रकार से मोहित ने अपने जन्मदिन पर अपने मित्र को निमंत्रण पत्र लिखा।
और जब उसके मित्र उसे शुभकामनाएँ देने उसके घर आए और उन्होंने मिलकर जन्मदिन मनाया और उपहार भी दिए उसे तो फिर मोहित ने उन्हें कहा, मैं आपका बहुत आभारी हूँ कि आपने मुझे मेरे जन्मदिन पर इतना प्यार दिया और जन्मदिन की शुभकामनाएँ दी। धन्यवाद।